Hi everyone, welcome to Global Online. This is Ankita Sood. So NTA UGC NET June 2024 examination जो कि 18 तारीख को हुआ था, ये examination ऑफिशियली कैंसिल कर दिया गया है। सो, इस video में हम ऑफिशियल नोटिस की ओर बढ़ेंगे, साथ ही हम ये भी देखेंगे कि आखिर ये पेपर क्यों रद्द हुआ और क्या हमारा अगला examination कंडक्ट करवाया जाएगा या फिर नहीं। तो देखते हैं क्या इंफॉर्मेशन इससे रिलेटेड ऑफिशियली जारी की गई है। सो, सबसे पहले देखिए स्टूडेंट्स, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के ट्विटर हैंडल के जरिए ही ये इन्फॉर्मेशन जारी की गई थी। बहुत से बच्चे क्या कर रहे हैं कि एनटीए यूजीसी नेट की ऑफिशियल वेबसाइट पर देख रहे हैं, नोटिस नहीं मिल रहा तो कह रहे हैं कि ये सब इन्फॉर्मेशन फ्रॉड है, लेकिन ये सारी इन्फॉर्मेशन बिल्कुल सही है जो कि मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन ने जारी की है। उन्होंने, आप देख सकते हो क्लियरली ये लिखा हुआ है कि ministry of education has decided that UGC NET June 2024 examination will be cancelled on the basis of inputs from Indian Cyber Crime Coordination Center. So Indian Cyber Crime Coordination Center ने कुछ एविडेंस मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन को दिए हैं यूजीसी नेट examination को लेकर के, तो जिसकी वजह से उन्होंने ये डिसीजन लिया है कि एनटीए ने ही ये पेपर करवाया है तो इस पेपर को कैंसिल कर देना चाहिए। रिसेंटली आपने देखा होगा कि नीट एग्जामिनेशन में भी यही सब चीज़ें हुई। बहुत से यूट्यूब पर पढ़ाने वाले जो एजुकेटर्स हैं उन्होंने इस चीज़ को लेकर प्रोटेस्ट भी किया था कि एनटीए से हम यूजीसी नेट एग्जाम नहीं करवाएंगे, बट उस वक्त सपोर्ट किसी ने नहीं किया और अभी देखिए पेपर हमारा कैंसिल हो चुका है। इसके अलावा fresh examination shall be conducted for which information shall be shared separately. तो ये चीज़ तो भाई इन्होंने यहाँ पर अभी सिर्फ इतना सा बोला है कि अगला पेपर आप लोगों का कब होगा उसके बारे में जानकारी आपको कुछ दिन में मिल जाएगी, बाद में मिल जाएगी। Matter being handed over CBI. अब यहाँ पर होती है गेम थोड़ी सी गड़बड़ कि ये इंफॉर्मेशन, ये जो भी कॉन्सेप्ट है, जो भी फ्रॉड का ये फंडा चल रहा है, ये बात पहुंच चुकी है सीबीआई के पास। और सीबीआई की जांच की न्यूज़ तो आप लोगों ने हमेशा सुनी ही होगी, एक दिन में तो रिजल्ट आएगा नहीं, हो सकता है आपके पेपर को एक महीना लग जाए, हो सकता है दो महीना लग जाए, हो सकता है तीन महीने में पेपर हो। तो फिलहाल अभी तक इसकी कोई इन्फॉर्मेशन नहीं है और इस बेसिस पर जो जारी की गई इन्फॉर्मेशन है, इस बेसिस पर मैं कुछ प्रिडिक्शन भी नहीं करना चाहती, ना मैं आप लोगों को कुछ गलत धारणाएं देना चाहती हूँ कि पेपर एक महीने में हो जाएगा। तो अभी फिलहाल के लिए जो मेरे तरफ से आप लोगों को सजेशन है, तो जिन बच्चों को लग रहा था कि थोड़ा सा टाइम होता तैयारी अच्छी हो जाती, उन लोगों के लिए ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी आप इसको मान लीजिए। तैयारी में लगे रहिए, आज नहीं तो कल पेपर होगा। हो सकता है अपकमिंग एग्जाम एनटीए ना कंडक्ट करवाए, हो सकता है कोई और एजेंसी को अलॉट किया जाए ये काम और पंद्रह दिन के अंदर पेपर करवा दिया जाए। तो कुछ भी अभी डिसाइड हुआ नहीं है, लेकिन कुछ भी आगे इमीडिएटली हो सकता है। तो फिलहाल आप लोग ये मानकर चलिए कि जून मंथ में तो एग्जाम आपका नहीं होगा, क्योंकि उससे पहले नेट से पहले आप लोगों का नीट एग्जामिनेशन नीट एग्जामिनेशन का चक्कर चला था, जो भी था प्रॉब्लम चल रही थी, तो नीट एग्जाम जून एंड में होने वाला है वापस से, कुछ बच्चों के लिए वो डिसाइड हुआ था। तो उसके बाद हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि हमारे नेट एग्जाम की कोई इंफॉर्मेशन मिलेगी। तो फिर इसी तरीके से अपना जैसे पढ़ रहे थे वैसे पढ़ते रहिए। ये समझ लीजिए कि दो दिन का आपको अच्छा खासा ब्रेक एनटीए की तरफ से मिल गया और अभी वापस आपको उस जर्नी पर लग जाना है। अब वापस मॉक टेस्ट तैयारी, कोई भी गाइडेंस चाहिए तो देखिए स्टूडेंट्स, ये है हम आ, ये Global Online app है, इसको आप लोग डाउनलोड कीजिए। स्टोर सेक्शन पर जाइए, यहाँ पर सर्च बार में लिखना है कोर्स का नाम, इसके ओवरव्यू को बहुत अच्छे से देख लेना है। कंटेंट पर जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हो तो आप लोगों को पता चल जाएगा कि ये सेपरेट मेरे कोर्सेज आपको मिल जाएंगे। इसमें बहुत अच्छे पीडीएफ्स हैं, मेरी क्लासेस के टेस्ट्स हैं, ठीक है, जिसमें कि दिसंबर 2023 में जो टेस्ट हुए थे वो भी अपडेट किए गए हैं। इसके अलावा अभी जो 18 जून को पेपर हुआ था वो भी अपडेट कर दिए हैं, ठीक है। और 18 जून का पेपर के PDF और उसका सॉल्यूशन जो है वो भी अगर आप लोगों को चाहिए दोनों शिफ्ट का, तो उसके लिए मेरे ये फ्री टेलीग्राम ग्रुप को ज़रूर जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए। Ankita Sood paper one NET SET preparation के नाम से सर्च करना है और यहाँ पर ये डिस्कशन के लिए बिल्कुल ओपन है। हम यहाँ पर आपके साथ जो भी मेरी क्लासेस होती हैं उसकी PDF भी मैं शेयर करती रहती हूँ। इसके अलावा दिसंबर 2023 एग्जामिनेशन तक के पीडीएफ्स ऑलरेडी अवेलेबल हैं। जून 2023 के PDF भी मैं यहाँ पर अपडेट कर चुकी हूँ आंसर्स के साथ दोनों शिफ्ट के, तो आप उनको फॉलो करते रहिए। एंड कोई भी डाउट है तो गिवन नंबर्स पर कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। सो, इसी के साथ फिर एंड करते हैं डिस्कशन को। आपका आपको क्या लगता है ये सही हुआ या गलत हुआ, जो भी आपके व्यूज हैं हमारे साथ शेयर जरूर कीजिए। So thank you so much.